हाय इट्स मालिका और आप देख रहे हैं Artistic Soul चैनल, जहां पर हम वेस्ट मटेरियल से बहुत ही खूबसूरत क्राफ्ट बनाते हैं। आपके घर में बर्थडे केक तो आते ही होंगे, लेकिन उनके नीचे रखे वैसे cardboard के सर्कल्स आप हमेशा वेस्ट में डालते होंगे। आज का ये video देखने के बाद आप उन waste cardboard को फेंकना भूल जाओगे, ऐसी मेरी गारंटी है। और हाँ, उन लोगों के लिए भी ये video आज बहुत काम का है जिनके पास इस तरह के केक के वेस्ट सर्कल नहीं है। आप एक waste cardboard से इस तरह का सर्कल कट करके भी इस क्राफ्ट को बना सकते हैं, तो इसे ज़रूर बनाइएगा क्योंकि ये बहुत ही काम आने वाला है। मैंने इन तीनों सर्कल में से ये मिडिल साइज़ वाला सर्कल सेलेक्ट किया है अपने क्राफ्ट को बनाने के लिए। तो इसको लेने के बाद मैं एक गोल्डन पेपर लूँगी जो कि मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। ये पेपर बहुत ही पतला होता है, इसलिए ये वाली टिप आप ज़रूर देखिएगा कि इसको चिपकाना कैसे है, इसको किस तरह से लगाएं कि इसके ऊपर निशान ना बने। इस पेपर को मैं सबसे पहले यहाँ पर रख के हमने जो ये सर्कल कट किया है उसके सेम साइज़ का यहाँ मार्किंग कर लूँगी। इसे मार्किंग करने के बाद इसे कट नहीं करना है, बल्कि इसके साइड में थोड़ी सी एक्स्ट्रा साइज़ को हमें यहाँ ड्रॉ कर लेना है। इसे ड्रॉ करने के लिए परफेक्शन की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा स्पेस आप छोड़ दीजिए और इसके बाहर की तरफ भी एक एक सर्कल को ड्रॉ करें। अब हमने ये स्पेस छोड़ दिया है। अब cardboard को किस तरह से ग्लू लगाकर रखना है ये भी आप देखिए, बहुत ज़रूरी टिप है। हम ज़्यादातर क्या करते हैं, ज़्यादा ग्लू लगाकर उसे पेस्ट कर देते हैं, जिससे कागज़ के ऊपर उसके निशान आ जाते हैं। मैंने यहाँ पर ग्लू लगा दिया है और हल्का सा पानी इसके ऊपर स्प्रेड कर रही हूँ ब्रश की हेल्प से। ये करना ज़रूरी है ताकि आपका ये पतला पेपर जो है वो इसके ऊपर ठीक तरीके से पेस्ट हो और उस पर कोई मार्क भी ना आए। अब मैंने इसे अच्छे से ग्लू लगाकर दो मिनट के लिए रख दिया था। अब इसमें मार्किंग किए हुए सर्कल के बिल्कुल बीचों बीच इसे अच्छे से रख के हल्के हाथों से इसे प्रेस करूंगी। ये स्टेप भले ही आपको इजी लगे और नई ना लगे, लेकिन ये बहुत ज़रूरी होती है क्योंकि इसकी वजह से ही हमारे क्राफ्ट में फिनिशिंग आना ना आना वो डिपेंड करता है। अब मैंने इसकी कटिंग कर ली है चारों तरफ से। इसे कैसे पेस्ट करना है इसे आप देखिएगा। अच्छे से प्रेस करने के बाद इसके चारों तरफ मैं छोटे-छोटे से कट्स लगाऊंगी और उसे अंदर की तरफ ग्लू लगाकर पेस्ट कर दूंगी। इन कटिंग किए हुए पीसेस पे अच्छे से ग्लू लगाकर इन्हें अंदर की तरफ खींचते हुए अच्छे से प्रेस करके पेस्ट करें ताकि इस cardboard के रफ जो एजेस हैं वो इस पेपर की वजह से अच्छे से छुप जाएं या वो दिखे नहीं, जिसकी वजह से इसकी फिनिशिंग अच्छी आएगी। आप इस तरह से इसे प्रेस करते हुए अंदर की तरफ दबाएं और चिपकाते जाएं। ये चारों तरफ हम करेंगे और इस तरह से इस गोल्डन पेपर को इस cardboard पर पेस्ट कर लेंगे। इस तरह से पेस्ट करते हुए दूसरी साइड पर भी हमें एक गोल्डन पेपर का पीस कट करके यहाँ पीछे की तरफ लगाना है। इसे अच्छे से फिर से प्रेस करें और सेकंड साइड पर भी जो है वो एक गोल्डन पेपर काट कर पेस्ट कर दें। बाकी यूट्यूबर्स की तरह मुझे तामझाम तो करनी नहीं आती, लेकिन सिंपली तरीके से आपको डिटेल में video बताती हूँ ताकि आपको ये छोटी-छोटी डिटेल देखकर और इन्हें सीख कर क्राफ्ट को रिक्रिएट करते समय कोई दिक्कत ना आए। अगर आपको फिर भी ऐसा लगता है कि आपको इनमें करने में परेशानी आती हो तो आप मुझे COMMENT बॉक्स में COMMENT करके पूछ सकते हैं या फिर मेरे इंस्टाग्राम पेज से मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। गोल्डन पेपर को पेस्ट करने के बाद एक मैंने cardboard लिया था, उसकी पतली पतली मैं स्ट्रिप यहाँ पे कट कर दूँगी। ये लगभग 20 से 25 सेंटीमीटर लंबी होंगी। इन दो स्ट्रिप्स को आपस में पेस्ट करना है ताकि ये मजबूत बने।
इनके बीच में मैं एक रबर बेस्ड ग्लू का इस्तेमाल करते हुए इन्हें आपस में पेस्ट करके इसे थोड़ी देर के लिए सूखने के लिए रख दूंगी। इसके बाद इस cardboard के पीस से हम रिंग बनाएंगे। ये जितना cardboard का पीस हमने बनाया है ये लगभग 22 सेंटीमीटर है, तो आप 2-3 सेंटीमीटर का स्पेस छोड़कर इसके बीच में इस तरह की रिंग को फॉर्म कर सकते हैं। इसके लिए आप क्या करें कि इसके एक्स्ट्रा पीस को कट करके इनके किनारों पर ग्लू लगाकर इस रिंग को अच्छे से पेस्ट कर लें। इस रिंग की मजबूती के लिए मैंने इसके अंदर पेपर टेप का भी इस्तेमाल किया है। इसके ऊपर, नीचे और अंदर की तरफ अच्छे से मैंने इस पेपर टेप को इस्तेमाल करके इसे अच्छे से जोड़ लिया है ताकि ये रिंग जो है वो बार-बार खुले नहीं। वैसे तो इसके ऊपर हम और भी चीज़ें लगाने वाले हैं, लेकिन पहले इसकी बेस पर मजबूती देना बहुत ज़रूरी होता है ताकि इसकी शेप जो है वो बनी रहे। आप यहाँ देख ही रहे हैं कि मैंने एक ये रिंग बना ली है, इसे अच्छे से शेप दे दीजिए। अब हम एक प्लेन पेपर लेंगे। ये रिंग जो हमने बनाई है इसे रख कर अंदर की तरफ इस सर्कल को इसके ऊपर ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि ये पेपर हमें इस साइज़ के लिए काम आने वाला है। हमें बार-बार इसे नापने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए मैंने इसे पहले ही पेपर पर ड्रॉ कर लिया है। इसके बाद हम इस तरह का एक वेलवेट पेपर लेंगे, इस रिंग को रख कर इसके अंदर भी मार्किंग कर लेंगे और इस कपड़े को सर्कल में कट कर लेंगे। इसे कट करने के बाद हमें इसके साइड पर भी इसी वेलवेट पेपर को लगाना है। वैसे ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको वेलवेट पेपर लगाने में या वेलवेट के कपड़े को चिपकाने में थोड़ी सी भी दिक्कत आती हो तो आप प्लेन पेपर भी ले सकते हैं या कोई और लेस भी इस पर यूज़ कर सकते हैं। बस इसके साइड साइड में मैंने अच्छे से ग्लू लगा दी है और धीरे-धीरे इस वेलवेट के कपड़े को इसके चारों तरफ चिपकाती जाऊंगी और साथ ही साथ इसे अच्छे से एक हाथ से प्रेस भी करती जाऊंगी ताकि इसके अंदर कोई भी सलवटें ना आए। इसे एंड तक चिपकाने के बाद इसे आप नीचे से अच्छे से खींच कर स्ट्रेस कर लें ताकि इसमें अगर थोड़ी बहुत भी सलवटें बची हों तो वो भी निकल जाएं। इसे चिपकाने के बाद एक्स्ट्रा बचे हुए पीस को मैं इस तरह से कटिंग कर कर निकाल लूँगी। ये कटिंग बिल्कुल ध्यान से करनी है आपको ताकि वो जो कपड़ा है वो ठीक ढंग से कट जाए। अगर आप थोड़ी बहुत भी ऊपर नीचे कटिंग कर देंगे तो या तो वो एक्स्ट्रा कपड़ा वहाँ पर दिखेगा या फिर कम कपड़े की वजह से cardboard नज़र आएगा। बाहर की तरफ कपड़ा चिपकाने के बाद मैंने अंदर भी इसे पेस्ट कर लिया था। ये रिंग तो हमारी तैयार हो गई है। अब इसके नीचे ग्लू लगा रहे हैं। ये टिप आप बहुत ध्यान से देखिएगा। ग्लू लगाने के बाद इसे मैं उस गोल्डन पेपर पर रख कर अच्छे से प्रेस कर दूंगी। ये अभी पेस्ट नहीं होगा, बस हमें इसके मार्क चाहिए, इसलिए मैंने इस ग्लू वाले पार्ट को रखकर इसे हटा लिया। ये बहुत ही क्लियर मार्किंग हमें यहाँ पर नज़र आ जाती है। बस इस मार्किंग पर हम ग्लू लगाएंगे और जो हमने सर्कल कट किया था वेलवेट के कपड़े से उसे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। ये टिप बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आप रिंग को पेस्ट करने के बाद इस वेलवेट के कपड़े को पेस्ट करते हैं तो ये बिल्कुल भी प्लेन पेस्ट नहीं होगा, इसमें सलवटें ज़रूर दिखेंगी। इसलिए ये वाला स्टेप फॉलो करके आप भी अपना ये क्राफ्ट अच्छा बना सकते हैं। बस कपड़े को पेस्ट करने के बाद रिंग को पेस्ट कर दीजिए। हमने जो ये सर्कल कट किया था इसका मतलब समझिए, मैंने इस ड्रॉ किए हुए सर्कल की वजह से ही करेक्ट साइज़ की दो ये cardboard जो हैं पीस कट किए हैं ताकि ये बिल्कुल फिक्स साइज़ के बने, आगे पीछे ना हो और हमें दिक्कत भी ना आए। इन पर भी गोल्डन पेपर मैंने पेस्ट कर दिया है।
अब इस cardboard के पीस का बिल्कुल हाफ मेजरमेंट हम लेंगे, यानी अगर ये आठ सेंटीमीटर की है तो हमें चार चार सेंटीमीटर के इस पॉइंट पर इस तरह से लगाकर इसके दो पीस कट कर लेने हैं। बस ये बड़ी रिंग को हमें बीच में पेस्ट करना है और साइड में इन छोटे छोटे पीस को पेस्ट कर देना है ताकि इसके अंदर हमें ये सेक्शंस बना सकें। ये बहुत ही आसान स्टेप है, आप इसे भी करके इसे जल्द ही तैयार कर सकते हैं। लीजिए, ये तो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब बारी आती है डेकोरेशन की। तो डेकोरेशन के लिए मैंने यहाँ पर ये गोल्डन लेस ली है। इसके चारों तरफ जो हमने ये स्पेस छोड़ा था ये इसी के लिए थी। ये गोल्डन पेपर भी लगाना नीचे ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप सिर्फ cardboard रखेंगे तो cardboard के जो रंग हैं वो इसके ऊपर उभर कर आएंगे, जिससे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए cardboard को कवर करना ज़रूरी होता है और अच्छा है कि आप सेम कलर में ही किसी पेपर से उसे कवर करें। आप में से जो लोग भी आज मेरे video को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन सभी के लिए बताना चाहूँगी कि आप मेरे चैनल को एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, क्योंकि आपको मेरे चैनल पे ढेर सारे क्राफ्ट आइडियाज़ मिल जाएंगे जो कि बहुत ही सस्ते में तैयार किए जाते हैं, लेकिन उनका फाइनल लुक किसी भी मार्केट वाले क्राफ्ट से कम नहीं होता है। तो आप में से जो भी क्राफ्ट लवर्स हैं, जो क्राफ्ट बनाना पसंद करते हैं, एक बार मेरे चैनल पे ज़रूर विजिट कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वो क्राफ्ट कैसे लगे। थंबनेल को देख के उन्हें बिल्कुल भी जज मत कीजिएगा, क्योंकि थंबनेल पर क्राफ्ट का सिर्फ हिंट मिलता है, क्राफ्ट नहीं। लेस के बीच में मैंने रेड और ग्रीन कलर के कुंदन भी पेस्ट कर दिए थे और इसके ऊपर इस रेड कलर की डोरी को पेस्ट कर रही हूँ ताकि ये इसके साथ कंट्रास्ट रहे और ऊपर जो थोड़ी सी अनफिनिश्ड रह गया था वो भी कवर हो जाए। ये मैंने हैंडमेड कुछ रोज़ बनाए थे, इन्हें भी यहाँ मैं पेस्ट कर दूँगी और इसके फाइनल लुक को कंप्लीट करूँगी। तो लीजिए, ये बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। आपने गैस कर ही लिया होगा कि हमने ये क्या बनाया है। जी हाँ, ये एक ड्राई फ्रूट ट्रे है। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भरकर इस पर एक ट्रांसपेरेंट शीट से अच्छे से पैकिंग करके किसी को गिफ्ट में भी दे सकते हैं, या ये ट्रे आप अपने घर पर भी रख सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स ना रख के छोटे मोटे स्नैक्स भी रख सकते हैं। जब आपके घर में गेस्ट आते हैं तो ये ट्रे उनके सामने रखी जा सकती है। वैसे शादियों का सीज़न भी शुरू होने वाला है, जिनके घर में शादियां हैं वो घर पर ही इस तरह के छोटे छोटे गिफ्ट बॉक्स तैयार कर सकते हैं बिल्कुल सस्ते में। तो आज का ये क्राफ्ट आइडिया आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, पसंद ना भी आए तो भी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके फीडबैक मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप कोई स्पेशल क्राफ्ट सीखना चाहते हैं तो मुझे COMMENT करके ज़रूर बताइएगा। अगले संडे को ठीक दो बजे फिर से मिलेंगे एक अमेजिंग क्राफ्ट आइडिया के साथ। तब तक के लिए stay safe, stay healthy and keep crafting. And thank you so much for watching this video.